हेलो दोस्तों, मैं हूं Rohit, open mind study material में आपका स्वागत है। आज मैं physics का टेन वीवीआई क्वेश्चन करने वाला हूं। क्वेश्चन नंबर वन है दोस्तों, किस दर्पण से हमें वस्तु से छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है? ऑप्शन समतल, उत्तल, अवतल, कोई नहीं। इसका सही जवाब होगा उत्तल। क्या होगा? उत्तल। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जब प्रकाश की किरण हवा से कांच में प्रवेश करती है तो वह मुड़ जाती है। किधर की ओर मुड़ जाती है? अभिलंब से दूर जाती है, अभिलंब के निकट जाती है, अभिलंब के समांतर रहती है, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब होगा दोस्तों अभिलंब के निकट। क्या होगा? अभिलंब के निकट। अगला क्वेश्चन दोस्तों, फोटोग्राफी कैमरा का अभिदर्शक होता है। फोटोग्राफी कैमरा का अभिदर्शक होता है। ऑप्शन उत्तल लेंस होता है, अवतल लेंस होता है, उत्तल दर्पण होता है या अवतल दर्पण होता है, बताइए। तो इसका सही जवाब होगा उत्तल लेंस। फोटोग्राफी कैमरा का अभिदर्शक कैसा होता है? उत्तल लेंस होता है। क्या होता है? उत्तल लेंस। अगला दोस्तों, यह बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है एग्जाम टेंथ के लिए। साइड मिरर के रूप में किस दर्पण का प्रयोग होता है? साइड मिरर के रूप में किस दर्पण का प्रयोग होता है? यह बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, लगभग हर साल यह पूछा जाता है। ऑप्शन है समतल दर्पण, उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण, इनमें कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा उत्तल दर्पण। क्या होगा? उत्तल दर्पण। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? आप पढ़े होंगे प्रकाश का वर्ण विक्षेपण किसके द्वारा होता है? प्रिज्म के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? प्रिज्म के द्वारा होता है, जिसमें से प्रकाश गुजरने पर सात रंगों में विभक्त हो जाता है। इसी को प्रकाश का विक्षेपण कहते हैं। याद रखिएगा, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण किस उपकरण में होता है? प्रिज्म में होता है। किस में होता है? प्रिज्म में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी 50 सेंटीमीटर है तो उसकी क्षमता कितनी होगी? उसकी क्षमता कितनी होगी? आप जानते हैं कि एफ बराबर होता है वन बाई पी। क्या होता है? One by P. इसलिए पी बराबर होता है वन बाई एफ, और वन बाई एफ यानी कि वन बाई पचास सेंटीमीटर। अब भागा देने पर हमारा वैल्यू आएगा टू, तो टू प्लस होगा या माइनस होगा? यहाँ पर कौन सा लेंस है? उत्तल लेंस है, और उत्तल लेंस के लिए फोकस दूरी भी प्लस होगा है, इसलिए हमारा क्षमता भी प्लस होगा, यानी plus two D, option number D.
आशा है यहाँ तक आप सभी लोग का सही होगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगला क्वेश्चन ये है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस दर्पण से वस्तु को कहीं भी रखने से वस्तु के बराबर आकार का प्रतिबिंब बनता है? ए उत्तल, बी अवतल, सी समतल, डी समतल और उत्तल। तो बताइए क्या आंसर होगा? इसका सही आंसर होगा समतल दर्पण। क्या होगा? समतल दर्पण। समतल दर्पण में किसी वस्तु को कहीं भी रखने पर वस्तु का प्रतिबिंब वस्तु के आकार के बराबर ही होता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी हमेशा होती है। किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी क्या होती है? पॉजिटिव होती है, नेगेटिव होती है, या दोनों होती है, या इनमें से कोई नहीं। तो आपको जानकारी के लिए बता दूं, किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी हमेशा क्या होती है? पॉजिटिव होती है। क्या होती है? पॉजिटिव होती है। उत्तल लेंस की फोकस दूरी हमेशा क्या होती है? पॉजिटिव होती है। याद रखिएगा, पॉजिटिव होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, दाढ़ी बनाने में कौन सा दर्पण का प्रयोग किया जाता है? यह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, एकदम वी वी आई है, इसको याद रखिएगा। दाढ़ी बनाने में कौन सा दर्पण का प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर होता है, बताइए आप, इसका आंसर क्या होता है? इसका आंसर अवतल होता है। क्या होता है? अवतल। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस दर्पण से वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनता है? किस दर्पण से वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनता है? ए समतल, बी अवतल, सी उत्तल, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब बताइए। इसका सही जवाब होगा अवतल। क्या आंसर होगा? अवतल। अवतल दर्पण से किसी वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनता है। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आशा है कि आप लोग को बहुत ही पसंद आया होगा। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, subscribe करें एंड share करें। Thank you.